Hello and welcome friends. Realme ने जो है कई एंड्रॉयड फ़ोन को Android 13 अपडेट जो Realme UI 4 base था वो दे दिया है, जो एलिजिबल डिवाइस हैं। अब जो है कंपनी टेस्टिंग कर रही है अपनी नए कस्टम स्किन को, अपना जो रिलीज नए फ़ोन है और जो अभी ओल्डर वर्जन एंड्रॉयड पर चल रहे थे। Realme C33 अब तक का सबसे नया रिलीज फ़ोन है जो इस साल लॉन्च करा गया था। ये Realme UI 3 skin पे रन कर रहा था और ये फ़ोन जो है एसेस हो रहा है Android 13 based Realme UI 4 skin update के लिए अपने अर्ली एसेस प्रोग्राम में लिए। तो Realme ने ये इन्फॉर्मेशन अपने कम्युनिटी फोरम पे पोस्ट के द्वारा शेयर करी है और बताया कि Realme C33 के रजिस्ट्रेशन ओपन है बीटा प्रोग्राम के लिए। कंपनी जो है इसका रोल आउट 15 से 20 मई तक करेगी और इसमें 500 सीटें हैं अर्ली एक्सेस प्रोग्राम में। मगर ऐसी सूचना है कि Realme इस प्रोग्राम को एक्सपेंड कर सकती है आने वाले दिनों में। एक बात का आपको ध्यान रखना है, आपका फ़ोन जो है इस वाले वर्जन नंबर पे या इस वाले वर्जन नंबर पे रन कर रहा हो बीटा प्रोग्राम में अपडेट करने से पहले। अगर आपका फ़ोन किसी ओल्डर सॉफ्टवेयर पे है तो उसको एनरोल करने से पहले एक बार जो है अपडेट कर लें। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, एंड्रॉयड और टेलीकॉम न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो इस Realme C33 का जो Android 13 early access program होगा, इसमें आपको कई ढेर सारे नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट देखने को मिल जाएंगे। अब जो सारे फीचर्स हैं उसका एक शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, अननेसेसरी वीडियो लंबी नहीं करनी है। अगर आप Realme C33 के ओनर हैं, आप Realme UI 4 को ट्राई करना चाहते हैं तो आप अर्ली एक्सेस प्रोग्राम का फॉर्म जो है वो फिल कर दीजिए। कंपनी आपके फॉर्म को रिव्यू करेगी एप्लीकेशन को, और अगर सीट्स अवेलेबल हुई, उनको सब कुछ सही लगा तो आपको बीटा अपडेट दे दिया जाएगा। इसका जो Link है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। जब आपको बीटा बिल्ड मिल जाए अपनी डिवाइस पे तो उसके बाद आपको सेटिंग्स में जाना है, सॉफ्टवेयर अपडेट में जाना है और वहाँ जाके अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिएगा। बस अपडेट करने से पहले ध्यान रखिएगा अपने इंपॉर्टेंट फ़ोन का सारा डेटा का बैकअप बना लीजिएगा और आपका फ़ोन जो है 60% चार्ज होना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।